Hello guys, welcome to Aadharshila Academy. Aadharshila Academy में आप सबका स्वागत है। जो इस चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे CBSE के class 7 के maths का Chapter 1 Integers, जिसमें हम डिस्कस करेंगे एक्सरसाइज 1.2 का क्वेश्चन 4, जिसके दो पार्ट्स आज हम इस सेशन में डिस्कस करेंगे और इसके तीन पार्ट्स हम अपने नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करेंगे। तो चलिए डिस्कस करते हैं क्वेश्चन 4 के टू पार्ट्स। तो क्वेश्चन नंबर 4 है fill in the blanks to make the following statement true. हमें फिल इन द ब्लैंक्स दिए हुए हैं क्वेश्चन में, जिसमें हमें कोई इंटीजर लिखना है जिससे वो स्टेटमेंट ट्रू प्रूफ हो जाए। मतलब ऐसा हमें नंबर लिखना है फिल इन द ब्लैंक्स में जिस वजह से उसकी एल एच एस साइड और आर एच एस साइड दोनों सेम हो जाए। तो चलिए सबसे पहले इसका फर्स्ट पार्ट देखते हैं। तो इसका फर्स्ट पार्ट है माइनस फाइव प्लस माइनस एट, यह है हमारी एल एच एस साइड। चलिए अब लिखते हैं आर एच एस साइड। तो आर एच एस साइड में है माइनस एट और plus fill in the blanks. अब देखिए यहाँ पर माइनस फाइव प्लस माइनस एट है और इस साइड सिर्फ माइनस एट है। तो हमें ऐसा कौन सा नंबर यहाँ पर फिल करना पड़ेगा जिससे ये दोनों साइड बराबर हो जाए। तो यहाँ पर हमें माइनस फाइव लिखना पड़ेगा। जब हम यहाँ पर माइनस फाइव लिख देंगे तभी तो ये दोनों साइड आपस में एक दूसरे के सेम हो जाएगी और ये स्टेटमेंट ट्रू हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं ये कैसे होगा। तो सबसे पहले हम एल एच एस साइड देखते हैं। ये हमारी एल एच एस साइड है और ये हमारी आर एच एस साइड है, जिनको हमें इक्वल प्रूफ करना है। तो हमें L H S equal to R H S proof करना है, तभी ये स्टेटमेंट ट्रू होगा। तो चलिए सबसे पहले हम एल एच एस साइड को सॉल्व करते हैं। तो उसके लिए हम लिखेंगे सबसे पहले प्लस इंटू माइनस करेंगे, क्योंकि ये दोनों साइन आपस में एक दूसरे के आमने सामने हैं। तो चलिए सबसे पहले इनको करते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे हम माइनस फाइव और minus eight, plus into minus minus और फिर एट। अब देखिए यहाँ पर माइनस फाइव और माइनस एट दोनों ही नेगेटिव Integers है, इसलिए दोनों आपस में प्लस हो जाएंगे। तो एट प्लस फाइव हमें मिलेगा माइनस थर्टीन। दोनों का साइन माइनस था इसलिए यहाँ भी क्या लगेगा आंसर में माइनस। तो ये हो गई हमारी एल एच एस साइड।
अब हम जाएंगे अपनी आर एच एस साइड पे और यहाँ पर इस आर एच एस साइड को हम सॉल्व करेंगे। तो अगर हम इस साइड माइनस फाइव लिख देते हैं तब क्या होगा, देखिए यहाँ पर प्लस है और यहाँ माइनस है, दोनों साइन आपस में एक दूसरे के आमने सामने है, इसलिए ये दोनों साइन आपस में इंटू होंगे। और यहाँ पे हम लिखेंगे minus eight plus into minus minus और फिर फाइव। अब देखिए यहाँ पर माइनस एट और माइनस फाइव दोनों ही नेगेटिव इंटीजर है, इसलिए दोनों आपस में प्लस हो जाएंगे। तो यहाँ हम लिखेंगे माइनस थर्टीन। अब देखिए यहाँ पर L H S side R H S side के इक्वल हो गई, दोनों side minus thirteen minus thirteen आ गए और ये स्टेटमेंट ट्रू प्रूफ हो गया। तो ऐसा कौन सा इंटीजर था जिसके वजह से ये स्टेटमेंट ट्रू प्रूफ हुआ, तो वो था माइनस फाइव। चलिए अब इसका सेकेंड पार्ट देखते हैं। तो सेकेंड पार्ट में एल एच एस साइड में माइनस फिफ्टी थ्री प्लस फिर fill in the blanks equal to, अब हम आर एच एस साइड लिखेंगे वो है माइनस फिफ्टी थ्री। तो ये हो गई हमारी एल एच एस साइड और ये हो गई हमारी आर एच एस साइड। अब हमें इन दोनों को इक्वल प्रूफ करना है, L H S equal to R H S proof करना है, तभी तो स्टेटमेंट ट्रू होगा। तो चलिए अब हम यहाँ पर कोई ऐसा इंटीजर लिखेंगे जिसके वजह से जब हम इन दोनों Integers को आपस में प्लस करेंगे तो हमें आर एच एस साइड वाला इंटीजर मिलेगा। तो ऐसा कौन सा इंटीजर होगा, तो ऐसा इंटीजर होगा ज़ीरो। जब हम माइनस फिफ्टी थ्री में प्लस ज़ीरो करेंगे तभी तो हमें माइनस फिफ्टी थ्री मिलेगा, क्योंकि किसी भी इंटीजर को जब हम ज़ीरो में प्लस करेंगे तो हमें आंसर में वही इंटीजर मिलेगा, इसलिए हम यहाँ करेंगे minus fifty three plus zero. तो minus fifty three plus zero minus fifty three हो जाएगा, जो कि आर एच एस साइड के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे इक्वल टू माइनस फिफ्टी थ्री और नीचे आएगा minus fifty three equal to minus fifty three. दोनों साइड हमारी सेम हो गई है और ये दोनों साइड सेम किस Integers के वजह से हुई है, ये दोनों साइड सेम हुई है ज़ीरो के वजह से। तो ऐसा इंटीजर कौन सा है जो दोनों स्टेटमेंट को ट्रू प्रूफ कर देगा, वो है ज़ीरो। तो हमारा आंसर होगा ज़ीरो। तो आज के सेशन में बस इतना ही। अब हम अपने नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर के इसके आगे के तीन पार्ट्स। तो अगर आपको इस सेशन में कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके बताइएगा, मैं आपके लिए एक अलग से वीडियो बना दूंगा और आपको और अच्छे से उसमें समझा दूंगा। तो आज के सेशन के लिए बस इतना ही। अब हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में।